हाँ तो बच्चों क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन कह रहा है the SI and CGS units of energy are joule and erg respectively, how many erg are equal to one joule. ठीक से आपसे पूछा जा रहा है कि एसआई जो यूनिट होती है ना एनर्जी की वो होती है जूल, और सीजीएस यूनिट होती है वो होती है अर्ज। तो आपको बताना है कि एक जूल में कितना अर्ज होता है। ठीक है, तो चलो बेसिक से करते हैं, समझने की कोशिश करेंगे और ठीक है इससे रिलेटेड आप काफ़ी कुछ सीख पाएंगे। तो क्वेश्चन है वन जूल से कितना आपको बताना है कितना इसमें अर्ज होता है, दोनों एनर्जी के यूनिट है। ठीक है, ये एसआई में है तो एसआई में है तो इसमें मास का यूनिट क्या होगा, मास का यूनिट होगा केजी में, टाइम का यूनिट क्या होगा, टाइम का यूनिट होगा सेकंड में, और लेंथ का यूनिट क्या होगा मीटर में। इस केस में मास का यूनिट हो जाएगा आपका ग्राम में, टाइम के लिए आप सेकंड ही रखेंगे और लेंथ के लिए आप सेंटीमीटर यूज़ करेंगे। ठीक है, एक बात हो गई। दूसरी बात कि वन जूल है क्या, जूल को छोड़ो पहले ये बताओ वर्क डन क्या होता है। वर्क डन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, फोर्स क्या होता है, mass into acceleration into displacement. देखिए जो बातें आपको पता है मैं वही बातें यहाँ पे टच कर रहा हूँ। ठीक है, अच्छा मास के लिए आप केजी अगर लिखते और एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, कितने दिनों से बोल रहा हूँ। और ये डिस्टेंस एक तरीके का, तो इसके लिए भी मीटर ही लिखेंगे। तो यूनिट क्या हो जाएगी, kilogram metre square second inverse का टू, मतलब सॉरी सेकंड की पावर माइनस टू। ठीक है, तो ये हो गया आपका इधर, इसी को आप क्या बोलते हो, जूल। क्या बोलते हो, जूल। वहीं अगर अर्ज बोलना होता तो अर्ज के लिए क्या होता, अर्ज के लिए बोलना होता आपको ग्राम, लेंथ के लिए जैसे मीटर स्क्वायर है तो यहाँ पे सेंटीमीटर का स्क्वायर करना होता, और टाइम के लिए एस माइनस टू ही रखना पड़ेगा। इसका मतलब कहानी क्या है, कहानी ये है कि आपको ये बताना है कि one kilogram metre square second inverse का स्क्वायर जो भी है is equal to how many gram centimetre square second inverse square है कि नहीं, ये आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन पता चला क्या है, क्वेश्चन ये है कि one kilogram metre square second minus two is equal to how many gram centimetre square second minus two. ठीक है, तो देखिए कुछ नहीं करना आपको, क्या करना है पहले ये ऐसे लिख लेना है, आपको सब समझ आ जाएगा, देखते रहना एक बार। यहाँ मीटर का स्क्वायर है, सेकंड माइनस टू है ना, आपको इसको गुणा करना है, किससे गुणा करना है, देखो आपको यहाँ तक पहुँचना है, पहुँचना है ना। तो एक बात बताओ, के का मतलब क्या होता है, वन के का मतलब होता है टेन की पावर थ्री। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ लिख लेता हूँ वन के और ऊपर लिख लेता हूँ इसका फैक्टर टेन की पावर थ्री, तो के से के कैंसिल हो गया, देखो ग्राम आ गया ना, ग्राम आ चुका है। मीटर स्क्वायर को कैसे काटोगे, तो नीचे लिख लो भैया वन मीटर, ऊपर क्या लिखोगे सौ सेंटीमीटर, सबको पता है ये बात, पर यहाँ पर एक ही मीटर कैंसिल होगा इससे तो, है कि नहीं। तो हम एक और कर लेते हैं, सौ सेंटीमीटर वन मीटर, तो दूसरा मीटर भी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये समझ आया। और सेकंड इनवर्स तो इसको एज इट इज़ ही रखना है, ठीक है, कुछ करना ही नहीं है। तो बाकी आपको समझ आया ना क्या क्या बचा यहाँ पे। यहाँ पे बचा किलोग्राम, मतलब सॉरी ग्राम बचा, यहाँ क्या बचा ग्राम, यहाँ बचा सेंटीमीटर का स्क्वायर हो गया और सेकंड इनवर्स टू, ठीक है। तो बस अब बाकी चीज़ों को सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। तो ऊपर है दस की पावर तीन, ये दस की पावर टू, दस की पावर टू, टोटल हो गया दस की पावर सात, ठीक है। और क्या क्या बचा, ग्राम बचा, सेंटीमीटर स्क्वायर बचा और एस माइनस टू बचा। और इसी को तो हम ई आर जी बोल रहे थे, इसका मतलब, और इसको हम एक जूल बोल रहे थे, इसका मतलब एक joule is equal to how many E R G, दस की पावर सात ई आर जी। और ये आपको ये याद भी रखना है, ठीक है ना। क्लियर है इतनी बात? तुम समझे मैंने क्या किया? देखो जैसे कि मैंने बोला ना कि एक बात बताओ कि वन माइक्रोमीटर पर सेकंड है, आपको इसको कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर डे में, बताओ कितना आएगा। तो ये अजीब सा क्वेश्चन हो गया, चलो इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो वन माइक्रो, तो माइक्रो का मतलब क्या होता है, दस की पावर माइनस छः मैंने लिख दिया, मीटर को एज इट इज़ लिखा, सेकंड को यहीं लिख दिया, ठीक है। आपको किलोमीटर के पास जाना है, तो ऊपर क्या लिखा के, नीचे क्या लिखा, इसका फैक्टर दस की पावर तीन, क्या किलोमीटर आ गया, आ चुका है। अब डे को कन्वर्ट करना है, यहाँ पर सेकंड में था ना, तो आपको पता है कि सिक्सटी सेकंड में क्या होता है, एक मिनट होता है, ठीक है। तो सेकंड से सेकंड कैंसिल हो चुका है, पर मिनट आ गया। तो हमें पता है कि साठ मिनट में क्या होता है, शायद एक घंटा होता है, तो मिनट से मिनट कैंसिल हो गया। अच्छा, हमें ये बात समझ आ रही है कि चौबीस घंटे में एक दिन होता है शायद, ठीक है। तो ये आर से आर कैंसिल हो गया। अब बाकी जितना ऊपर बचा, ऊपर क्या बचा, ऊपर बचा किलोमीटर, वो यहाँ पर आ चुका है। नीचे क्या बचा, खाली डे बचा है और कुछ नहीं बचा है, ठीक है। और बाकी ये जितने भी आपके पास मैग्नीट्यूड या फिर जो नंबर है उसको आप सिंप्लीफाई कर दीजिए। जैसे कि यहाँ लिखा है दस की पावर माइनस छः, ठीक है, और ये और ये गुणा करेंगे तो छत्तीस सौ हो जाएगा, ठीक है। और छत्तीस सौ को चौबीस से गुणा करना है, तो देखिए छत्तीस सौ गुणा चौबीस, नीचे है दस की पावर माइनस तीन, ये ऊपर जाएगा, इसके साथ क्लैश करेगा तो दस की पावर माइनस नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर कुछ ऐसे लिखना है आपको, चौबीस गुणा छत्तीस सौ इंटू दस की पावर माइनस नाइन, ये नंबर आपको यहाँ पर लिखना है, किलोमीटर पर डे हो जाएगा, क्योंकि किलोमीटर और पर डे तो आपको दिखाई दिया था, है कि नहीं। अब इसको और फर्दर आप सॉल्व कर सकते हो, पर तुम्हें कहानी समझ आई ना कैसे करना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को फैक्टर्स के साथ खेलना है, ठीक है। चलो, थैंक यू.